भारत माता की भारत माता की जाए जगनाथ जाए जगनाथ आपका ये स्ने आपका ये प्यार इस आथिरवात के लिए मैं सभी देश वाश्यों का रणी हूँ आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन एंडिये की लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है हम सभी जनता जनार्दन के बहुत आभारी हैं देश वाश्यों ने भाजपा पर एंडिये पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निष्ठा की जीत है ये विख्षिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये 140 करोड भारतियों की जीत है भाई और बैनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूंगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी खुशलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोड मतदाता ग्यारा लाग पोलिंग स्टेशन देड़ करोड मतदान कर्मी पचपन लाग वोटिंग मशीने हर करमचारी ने इतनी प्रतंड गर्मी में अपने दाईत्व को बखुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने करतव्य भाव का शांदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव के इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिल पर हर भारतिये को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिशंसी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदारन नहीं है और मैं बेश्वाचियों को कहूंगा मैं इंफ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोगतंत्र में यह चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिशंसी है यह अपने आप में बहुत बड़ा गवर्व का विश्य है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग है जो दुनिया में अपनी बात पहुँचा सकते हैं उन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोगतंत्र के सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतंत्रिक डेशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मद्दाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत्पुर्व उत्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन पर्वपर आदर पुर्वग नमन करता हूँ मैं देश बर के सभी दलों सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूँ सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की विराट सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मरदय से धन्यवाद करता हूँ साथ्यों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज्यों में जहां भी विदान सभा के चुनाव हुए वहां पर एंडिये को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंदर प्रदेश हो ओडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुप्रा साब हो गया है मेरे पाथ डीटेल तो नहीं है लेकिन सायद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोग सबाज चुनाव में भी उडिसा ने बहत्रीन प्रदर्शन किया है यह पहली बार होगा जब महाप्रभु जगनाती धर्ति पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीट जीती है हमारे केरल के कारकरताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पीडियों से वो संगर्थ भी करते रहें जन सामान्य की सेवा भी करते रहें और पीडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूं पीडियों से जिस ख्षन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेलंगना में हमारी संख्या दो गुणा हो गई है मद्धप्रदेश गुजरात चतिशगार दिल्ली उत्राखन हिमाचल ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश ओडिसा आंध्र प्रदेश और सिक्किम विदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूं कि मैं राज्यों की जनता को भी स्वात दिलाता हूं कि केंद्र सरकार आपके विकास के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंध्र प्रदेश में चंद्र बाबु नाइडुजी के नेत्रुत्म में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नेत्रुत्म में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है कि साथ्यों कि दस्वर्ष पहले कि देश ने कि बदलाव के लिए जनादेश दिया था कि तब देश ने हमें कि वह समय था कि देश निराशा की गर्त में डूप चुका था कि 2013-14 का कालखंड देखिए कि देश निराशा की गर्त में डूप चुका था कि प्रेजाईल फायूद कि सब्दोस्ते में नवाजा जाता था हर दिन अख़बारों की हेड्लाइन गोटानों से भरी रहती थी कि देश की वह पुरी अपने भविश्य के सबत में आसंकित हो गई थी ऐसे समय कि देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था हम सभी ने पूरी इमांदारी से प्रयास किया काम किया कि 2019 में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए देश ने दोबारा प्रचंड जनादेश दिया इसके बाद एंडिये का दूसरा कारकार विकास और विरासत की गारंटी बन गया कि 2024 में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का आशिरवार लेने देश के कौने कौने में गये आज तीसरी बार जो आशिरवार एंडिये को मिला है मैं इसके सामने जनता जनारदन के सामने बिनाए भाव से नत्मस्तक हो हुए आज का यह पल नीजी तोर पर मेरे लिए भी भावुक करने वाला पल है मेरी मा के जाने के बाद यह मेरा पहला चुनाव था लेकिन सच मानिये देश की कोटी कोटी माताओ बहनों बेटियों ने मा की कमी मुझे खलने नहीं दी कि मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया माताओं बहनों बेटियों ने अभूत पुर्वस्त ने वोटिंग के सारे रकोर्ट तूड़ गए इस प्यार इस अपने पन को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता यह मेरे भावों में है यह मेरे मन मस्तित के कौने कौने में रचा बसा है देश की कोटी कोटी माताओं बहनों ने मुझे नई प्रेरणा दी है साथियों पिछले दस साल में देश ने बहुत बड़े फैसले लिये हैं राश्ट प्रसम की भावना हमें असामान लक्ष हासिल करने का हौसला देती है यह हम में कुछ कर गुजनरे की इच्छा शक्ति उत्पन न करती है हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाय चलाई आजादी के सत्तर साल बाद बारा करोड लोगों को नल से जल मिला आजादी के सत्तर साल बार चार करोड गरीबों को पक्के घर मिलें देश के असी करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली करोडों गरीबों को पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली राश्ट प्रसम की इसी भावना की वजह से जम्मु किश्मीर से 370 हटी जी एस्टी और आईबिसी जैसे रिफार्म हुए बैंकिंग रिफार्म हुए हमने राश्ट हित को हमेशा सबसे आगे रखा आप याद करिये कोरोना का इतना बड़ा संकट आया हमने वही फैसला लिया जो देश हित में था जनहीत में था हमने हर दबाव से अलग हटकर कदम उठाया और इसी का नतीजा है आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विश्चित होती बड़ी एकोनोमी है राष्ट्र पसम की यही भावना भारत को आत्म निर्फर बनाएगी साथियों हमारे सामने एक महान संकल्प है विश्चित भारत का संकल्प है दस साल के बार लगातार तीसरी बार जनता जनादन का प्यार उनका अशिरवार हमारा होसला बढ़ाता है हमारे संकल्प को नहीं मजबुति देता है नहीं उर्जा देता है हमारे विरोधी एक जूट होकर भी उतनी सीटे नहीं जीत पाए जितनी इस लोगसभा चुनाओं में अकेली बीजेपी ने जीती है में देश के कौने कौने में उपस्तित बीजेपी के कारकरताओं को कहूंगा देश वाच्छों को कहूंगा आपकी मेहनत इतनी गर्मी में आपका बहाया पसीना ये मोधी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है और मैं देश वाच्छों का दुमारा दोहराना चाहता हूं अगर आप दस घंटे काम करेंगे तो मोधी अठारा घंटे काम करेंगा आप दो कदम चलेंगे तो मोधी चार कदम चलेगा हम भारतिया मिलकर चलेंगे देश को आगे बढ़ाएंगे तीसरे कारकाल में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा और यह मोधी की गारंटी है साथियों एंडिये सरकार की प्रतिमद्दता हमेशा ही समाज के हर छेत्र और हर वर्क के विकास की रही है बीते दस वर्थों में हमने 25 करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाला है और इसमें एक बड़ी संख्या एस्टी एस्टी ओबिसी की है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक गरीबी देश के अतीत का हिस्सा न हो जाए बुमन लेट डेवलप्मेंट हमारी सरकार के गवर्णनेंस मोडल के केंद्र में रहा है स्पोर्ट से स्पेस और एंट्रप्रेणर्स थिप तक हम हर छेत्र में माताओं बहनों बेटियों को नए आउसर देने के लिए काम करेंगे बीते दस वर्षों में आपने देखा है हमने मेडिकल कॉलेज के संग्या दो गुनी की है एम्स की संग्या तीन गुनी की है स्वारोजगार और स्टार्टस में आइतियासिक बड़ोत्री हुई है हमने भारत को दुनिया का सब दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्चर बनाया है अब इलेक्ट्रोनेट्स सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टर्स में और तेजी से काम किया जाएगा हमने देश के डिफेंस प्रोडक्शन और एक्सपोर्ड को बढ़ाने का प्यास किया है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्मन निर्भर नहीं बन जाता हम अपने युवाओं को सिख्षा रोजगार स्वरोजगार हर शेत्र में ससक्त करेंगे किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनिक नीतियों को बनाने का काम और प्रास्पिक्ता पर होगा दलहन से लेकर खाड्य तेल तक हम अमारे किसानों को हर शेत्र में आत्मन निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है हरीत युक का है आज भी हमारी सरकार की नीतियां प्रगती प्रक्रती और संस्क्रती के समागम की है हम ग्रीन इंडिस्ट्रियाजेशन पर निवेश बढ़ाएंगे ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी इकानमी बनाने के लिए एंडिये सरकार के पूरी शक्ति से काम करेगी कि भाई और भेनों कि आज का भारत कि वैश्विक समाधान का हिस्सा भी बन रहा है कि हमने कोरोना के दौरान देखा है कि कैसे भारत की वैक्सिन कैपिसिटी ने कि दुनिया को संकट से बचाने में मदद की हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके स्पेस एस्प्रोरेशन के नए रास्ते खोले हैं क्लाइमेट चेंज से लेकर फूड सिकूरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने है भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है भारत ग्लोबल सप्लाइज चेंड को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाईत्व समझता है इसलिए भारत आज विश्व बंदू के रुपें सबको गले लगा रहा है मुझे विश्वास है मजबुद भारत मजबुद दुनिया का एक मजबुद स्तंब सिद्ध होगा साथ्यों 21 सभी के भारत को आगे बढ़ना है तो उसे करप्षन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्षन का नेक रास्ते बंद किये है लेकिन यह भी सच है कि करप्षन के खिलाब लड़ाई दिनों दिन कठीन हो रही है राज नेतिक स्वार्थ के लिए जब करप्षन का महिमा मंणन सुरू हो जाए और इसमें निरलज्जता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्षन को बहुत ताकत मिल जाती है इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिये सरकार का बहुत जादा जोर हर तरह के करप्षन को जड़ से उखाड ठैकने का होगा भाई और बहनों भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है सेवा भाव से बड़ी राजनीति कोई नहीं हो सकती इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है भाजपा का कार करता जन अकांख्षाओ जन भावन और जन अपेक्षाओं का प्रतलिलित्व करता है और यह हम कभी भोल नहीं सकते हैं जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम मिरंतर संबाद करते रहें साथ्यों कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या विशेक की तीन सो पचासवी वर्षगांट बनाएगा उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेणा है कि देवपत पर अड़ी कैसे रहा जाता है अपने देव पत्में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे हम पुरी निस्टा से पुरी मांदारी से देश की सेवा करते रहें हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए हम सभी मिलकर देश के लिए काम करें हम देशित को सर्वपरी रखें तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे हमारा सम्विधान हमारी गाइडिंग लाइट है इसी साल हमारे सम्विधान के 55 वर्ष पुरे होने जा रहे हैं केंद्र की एंडिये सरकार सभी राज्जों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों नहों मिलकर काम करेंगी विश्चित भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे जम कर महनत करेंगे हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है यह राष्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है विश्चित भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है छे दसक के बाद देश के मतदाताओं ने एक नया इतिहास रचा है छे दसक बाद किसी गढ़बंदन को एंडिये को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है जनता जनार्दन के साथ विश्वास का यह अटूत रिस्ता यह लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ति है आपका आशिर्वाद नए उत्सा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है मैं हमारे अध्यक्ष्य सिमान नड्डा जी और संगठन की केंद्र की टीम संगठन की राज्यों की टीम जिले की टीम मंदल की टीम बूत लेवल की कमिटी हो या पन्ना प्रमूर नड्डा जी के नेत्रुत्व में अनेत चुनवतियों के बीच जिस हिम्मत के साथ जिस समर्पर भाव से राष्ट्र प्रथम के मंत्र को जीते हुए इस चुनावी जंग में एंडिये को विजय दिलाई है वे सब के सब अनेक अनेक अभिनंदन के पात्र हैं मैं आज देश वास्यों ने मुझे पर बहुत बड़ी कृपा की है भारतिये जंता पार्टी पर बहुत बड़ी कृपा की है एंडिये पर बहुत बड़ी कृपा की है मैं 140 करोड देश वास्यों का पुना आभार व्यक्त करता हूं मैं हमारे एंडिये के सभी साथ्यों का भी रजय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं मैं इस देश के महान लोकतंत्र को महान समिजान को फिर सद्धपुरवग नमुन करता हूं मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 बं झाल